उत्रप्रदेश कॉंग्रेस कमेटी के प्रदेश अध्यक्ष पूर्व मंत्री अजयराय ने कहा उत्रप्रदेश की बीजेपी सरकार हर मोर्चे पर विर्पल है मिर्जापुर 16 सितंबर को उतरप्रदेश कॉंग्रेस कमेटी के प्रदेश अध्यक्ष पूर्व मंत्री आजयराय ने ब्रैंक लूट कांड में मारे गए गाड जैसिंग के कौन विकास खंड इस्थित ग्राम सबाचील इस्थित आवास पर उनके परिजिनों से मुलाकात की एवं पीडित परिवार को हर संभव मदद का आश्वासन दिया अजयराय ने कहा कॉंग्रेस पार्टी पीडित परिवार को जरूर नयाय दिलाईगी श्री राय ने एक करोड रुपे उतरप्रदेश के मुख्यमंत्री से मांग करते हुए कहा कि पीडित परिवार को सरकारी मदद दी जाए एवं उनके परिवार को एक आदमी को सरकारी नौकरी दी जाए अज़राय ने कहा कि कोशांबी में बेटी, दामाद और ससुर को गोली मार कर हत्या कर दी गई है इस घटना के भी हमें घोर निंदा है और जो उत्तरप्रदेश सरकार के इशारे पर अधिवक्ताओं के ओपर भी जम कर लाठी चार्ज कराया जा रहा है कहा हम लोग घोर निंदा करते हैं बीजेपी की सरकार हर मोर्चे पर विपल है उत्तरप्रदेश कॉंग्रेस कमेटी के पूर्व उपाद्यक्ष पूर्व विधायक भगवती प्रसाद चौधरी ने भी पीडित परिवार को पूरा सहयोग एवं नयाय दिलाया जाएगा कहा जिला कॉंग्रेस कमेटी के अधियक्ष शिवकुमार सिंग पटेल एवं शियर कॉंग्रेस कमेटी के अधियक्ष राजन पाठक की तरफ से भी पूरा सहयोग दिया जाएगा अब आप देखिए जिस जाबाजी के साथ इस बहादूर्व भाई ने अपनी नौकरी करते हुए अपनी जान की परवा नहीं किया और मैं यही कहूंगा कि इस व्यक्ति ने अपनी जान की बाजी लगा कर अपनी नौकरी जहां करता है इमानदारी से निस्ठा से उस पर अपनी जान गवाई सहीद हुआ सहीद केवल यह नहीं कह सकते हैं कि नहीं जो जो चीजें जिस तरीके से जिसने फर्ज निभाया अपने उस फर्ज के साथ वो सहीद हुए हम सब लोग आज आए हैं काउरेस पार्टी का हमारा पहले भी हमारे लोग आ चुके हैं आज हम यहां आए हैं हम अपनी सोक समयदना प हम लोग आर्थिक मदद बिनकी करेंगे और हम यह डिमांड करते हैं उत्तप्रजिस सरकार से कि इस परिवार को एक खड़ोटा मोहजा दे और इनको जो इनका इसमें है Islamic Center लाया है Computer और Android मोबाइल के जरिये रोजगार परक कोर्स जिसमें आपको Electronic Media, Training कोर्स, YouTube Managing कोर्स, Video Editing कोर्स, Web Development कोर्स, Expert Teacher के द्वारा सिखाया जाएगा कोर्स की अवधी चार माह है दो डेमो क्लास के साथ अगर आप इन में से किसी कोर्स में दाखिला लेना चाहते हैं तो मोबाइल नंबर 8267012169 वह 7017311406 इन नंबर पर संपर्क करें 18 सितंबर से रेजिस्ट्रेशन शुरू